Hello everyone, welcome to my channel all about hair. कैसे हैं आप सभी? आज मैं आप ही की डिमांड पर लेकर आई हूँ बहुत ज़्यादा लॉन्ग हेयर पे laser with step hair cut. आप लोगों की डिमांड थी बहुत ज़्यादा लॉन्ग हेयर पे दिखाइए ताकि आपके हेयर भी बचे रहें और haircut भी बहुत अच्छा हो जाए। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आप मेरी क्लाइंट के हेयर देख सकते हैं और इनकी वेडिंग होने वाली थी, बट इनको ये भी था कि मेरे हेयर लॉन्ग रहें और हेयर में थोड़ा सा अच्छा लुक भी आ जाए, अगर ओपन करूं या घूमने जाएं तो बाल बहुत अच्छे लगें। तो सबसे पहले इनकी डिमांड थी कि हेयर की लेंथ इतनी ही रहनी चाहिए। तो चलिए हम इतनी ही लेंथ पे haircut करने वाले हैं, हमने कोई ज़ीरो डिग्री भी नहीं की है, इसी लेंथ पे कट करेंगे। तो स्टार्टिंग फ्रंट से करते हैं, बालों को अच्छे से गीला कर लिया है और इस तरीके से फ्रंट से सेक्शन निकालेंगे। देखिएगा अगर पतले बाल हैं और वॉल्यूम भी चाहते हो तो सेक्शन पतले निकालिएगा, ऐसा नहीं कि आप मोटे-मोटे सेक्शन निकाल लें और पीछे के लेंथ छोटी हो जाए, क्योंकि जितने पतले सेक्शन लेंगे तो आपकी लेंथ बचती रहेगी और स्टेप भी अच्छे आएंगे और लेयर भी अच्छी आएंगी। तो देखिए यहाँ पर हम गाइडलाइन ले रहे हैं, पूरा इतना एरिया लिया है हमने और ये गाइडलाइन ले लेंगे ताकि इसी से हम अपना अगला कट करें। और इस तरीके से आपको कट करना, मैंने लॉन्ग रखे हैं इन्हीं से पूछ के, अगर फ्रंट से ये शॉर्ट कहेंगी तो करेंगे वरना नहीं करेंगे। अब इसी को अपनी गाइडलाइन बनाते हुए चलेंगे। थोड़ा एक्स्ट्रा है तो एक बार फिनिशिंग दीजिएगा और बाद में नोचिंग भी कैसे करनी ये बताऊंगी। अब देखिए इस तरीके से आप निकालते जाएंगे, थोड़े-थोड़े निकालने आपको, और एक साइड का हिस्सा ले लीजिएगा ताकि दूसरी तरफ का हम दूसरी तरफ करें उधर से। और जो हमने कट किया है उन्हीं से गाइडलाइंस करते हुए आपको हेयर को कट करना है इस तरीके से। ये देखिए फिर से एक पतले से सेक्शन लेंगे और बहुत आसानी से आपका haircut होता जाएगा और बैक में आपकी लेंथ भी बची रहेगी। मैंने ऐसे ही वीडियो बहुत सारे अपलोड किए हैं अपने चैनल पर, वो भी ज़रूर देखिएगा। अगर केराटिन रिबॉन्डिंग या स्मूथनिंग से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है आपका या आपको डाउट रहता है कुछ भी, तो वैसे वीडियो भी है मेरे चैनल पर, उन्हें भी देखिएगा। और इस तरीके से आप एक एक सेक्शन लेते हुए कट करते जाएंगे। ये देखिए मैं बिल्कुल किस तरीके से कट कर रही हूँ और इनकी लेंथ इतनी ही रहेगी। ये देखिए हमारा लेयर वाला लुक आ रहा है अभी। और आप एक बार पूरा पकड़ पकड़े चेक करते जाइएगा, कहीं भी आपको छोटे बड़े दिखाई देंगे तो कट करते जाइएगा, क्योंकि देखिए ऐसा नहीं कि एक बार कैंची लगा दी और कट हो गया, नहीं, आपको बार बार फिनिशिंग देने के लिए चेक करना पड़ता है। ये देखिए इस तरीके की लेयर आएंगी, आप देख सकते हो, वो हमारी दूसरी साइड के बाल हैं ताकि उधर की गाइडलाइन बन जाए हमारी। और गाइडलाइन के बिना आप haircut करते हैं तो आपके बाल बड़े छोटे हो जाएंगे। अब इस तरीके से आप सारे बालों को लेते जाएंगे और बैक से एक एक लाइन निकालती जा रही हूँ और सभी को मिक्स करते हुए कट करती जा रही हूँ। ये देखिए कितना आसान है।
ये देखिए, आप छोड़ेंगे तो इसमें बहुत ही प्यारी लेयर आएंगी और इससे क्या होता है, आपकी लेंथ बची रहती है। और मेन था मेरे क्लाइंट को कि लेंथ चाहिए, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता इतनी लंबी लेंथ को ख़राब करा ले। और इनकी मम्मी बैठी हुई है, आप देख रहे हो, वो भी नहीं चाहती थी कि ये haircut करवाएं, बट इनका बहुत मन था। तो मैंने कहा चलो ऐसा haircut कर देती हूँ कि इनका मन भी रह जाएगा, लेंथ भी बची रहेगी और मम्मी भी खुश रहेगी। तो आप देखिएगा कितनी ज़्यादा लॉन्ग लेंथ है इनकी और उतनी ही लेंथ पे हम haircut कर रहे हैं। और देखिए मैंने कितने पतले पतले सेक्शन में लिया है। तो आपको भी अगर लॉन्ग लेंथ पे haircut करते हो तो इसी तरीके से कीजिएगा। देखिए टेक्निक तो आजकल बहुत ज़्यादा है, बट मैं हमेशा सिंपल बताती हूँ जिससे अगर आप बिगनर्स है करना आसान हो जाए। अगर आपको डिग्री समझ नहीं आती है तो डिग्री के अकॉर्डिंग भी कट करेंगे तो और भी सिंपल होते हैं। तो मैंने अपने चैनल पर डिग्री के वीडियो भी अपलोड किए हुए हैं और हर haircut आपको डिग्री के अकॉर्डिंग बताया है कि फोर्टी, फोर्टी फाइव पे करना है, नाइन्टी पे करना है, वन ट्वेंटी पे करना है, वन एट्टी पे करना है। ये डिग्री होती है हमारे haircut की, ये भी समझनी बहुत आसानी, आसान हो जाती है आपके लिए और haircut और भी ईजी हो जाता है करना। तो वो वीडियो भी ज़रूर चेक करिएगा। और देखिए अब एक तरफ के हमारे कट चुके हैं, इसको एक बार प्रॉपर पूरे को इस तरीके से आगे की तरफ लाएंगे। पहले एक ही तरफ का फिनिशिंग कर लेते हैं, इस तरीके से लाएंगे। देखिए बिल्कुल पकड़ने पे इक्वल है हमारे बाल, हमने पूरा haircut कर दिया, सारे बिल्कुल इक्वल है। और एक बार फिनिशिंग दे देंगे, उसके बाद नोचिंग करेंगे। नोचिंग नहीं करेंगे तो सीधे सीधे रहेंगे, बट नोचिंग करेंगे तो इसमें फैदर जैसा लुक आएगा, जो पंख जैसा लुक आता है ना, तो वो लुक मिलेगा आपको। तो नोचिंग बहुत ज़रूरी है करनी। और आप मेरे लाइव वीडियो देखकर मेकअप सीखना चाहते हैं तो Naturencebeautyworld पे जाइएगा, काफ़ी अच्छे लगेंगे आपको मेरे वीडियो। और देखिए लेयर्स कितनी अच्छी आई हैं। और अब दूसरी तरफ आ जाएंगे तो जो हमने स्टेट करके गाइडलाइंस ली थी उसी के अकॉर्डिंग हमें उधर का भी haircut इसी तरीके से करना है और उतने ही पतले सेक्शन लेने हैं जितने हमने इस साइड लिए थे। देखिए कैंची चलाने का दो तीन तरीके होते हैं, इस तरीके से चलाना चाहते हैं इस तरीके से चला सकते हो, बट जिस तरीके से मैं बिगनर्स के लिए स्टेट बता रही हूँ इस तरीके से वैसे करना चाहते हो वैसे कर सकते हो। ठीक है, दोनों तरफ से आपको इसी तरीके से करते जाना है पतले पतले सेक्शन लेकर। और शॉर्ट हेयर पे देखना चाहते हो, बेबी कट देखना चाहते हो तो ऐसे सिंपल सिंपल वीडियो, बहुत easy flower hair cut, graduation hair cut मेरे चैनल पर है, वो वीडियो ज़रूर चेक करिएगा। और ये अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, facebook पेज पर फॉलो करिएगा मुझे, वहाँ पर आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मिलती है। Instagram आईडी है मेरी Naturencebeautyworld और facebook पेज है नेचुरल्स ब्यूटी पार्लर। ये देखिए इस तरीके से हमारा haircut होता जाता है। ऐसे करने से थोड़ा सा टाइम लगता है बट लेंथ बची रहती है और अच्छे तरीके से करते हैं तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग भी आती है। अभी यहाँ पर मेरा मकसद था मैं अपने क्लाइंट की लेंथ पूरी बचाऊं। तो देखिए हमारा इधर साइड का भी haircut हो गया है। अब हम चेक करेंगे कहीं भी छोटे बड़े दिखाई देंगे, लास्ट है ये हमारा, और इसको इक्वल कर देंगे। आप देखिए बैक से फ्रंट तक लाई हूँ बाल, सारे एक ही बराबर है। अगर मैं चाहती तो इस तरीके से एक ही बार में कट कर देती, बट पतले पतले सेक्शन लेकर ये अलग अलग टेक्निक होती है, तो इस तरीके से भी कर सकते हो। और एक बार में करना चाहते हो तो एक बार में ये वीडियो भी अपलोड करूँगी जल्दी, ताकि दो बार में ही आपका पूरा haircut हो जाए। और इधर भी नोचिंग करेंगे पूरा और सारे बालों को एक साथ पकड़ के फिर से नोचिंग करेंगे। देखिए बालों में प्रॉपर फिनिशिंग चाहते हो ना तो इस तरीके से करा करिएगा। मैंने दोनों तरफ की अलग अलग नोचिंग की है और ये देखिए कितनी प्यारी लेयर्स आ रही हैं। और बैक में देखिएगा इनकी लेंथ पूरी है जो हमने दिख दे, दी थी, पीछे से कोई कट नहीं किया था, उसी लेंथ पे haircut किया है। और स्टेप देखिए कितने अच्छा है। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर हल्का सा ड्रायर या प्रेसिंग से टर्न कर देंगे। ड्रायर नहीं करूँगी, प्रेसिंग से ही फोल्ड कर दूंगी फ्रंट की तरफ ला के थोड़ी, ताकि थोड़ा सा वॉल्यूम आ जाए हेयर में और काफ़ी प्यारा सा लुक आए। आप आप ब्लो ड्रायर वगैरह करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हो, काफ़ी प्यारा सा लुक आएगा उससे भी। बट इन्हें अभी कहीं नहीं जाना था और ये भी नहीं चाहती थी कि ब्लो ड्रायर जैसा कुछ हो, बट मैं आपको लुक दिखाना चाहती थी, तो इसीलिए मैंने हल्का सा प्रेसिंग से ही टर्न कर रही हूँ। बैक में करेंगे तो काफ़ी अच्छा सा लुक आएगा फोल्ड का। ये ब्रश से भी कर सकते हो, ब्लो ड्रायर से भी कर सकते हो, प्रेसिंग से भी कर सकते हो। आजकल सभी थोड़ा बहुत प्रेसिंग से कर देते हैं, तो मैंने भी जल्दी में प्रेसिंग से ही किया ताकि आपको प्रॉपर लुक दिखा पाऊँ। और मैं फ्रंट की तरफ ला के कर रही हूँ। अब हम जैसे ही बालों को बैक में करेंगे तो बहुत ही अच्छा स्टेप वाला लुक मिलेगा और जब फ्रंट में करेंगे तो आपको फेदर और लेयर वाला लुक मिलेगा। ये देखिए कितने प्यारे यहाँ तक स्टेप आए हैं इनके, और जब पोनी करेंगी तो बहुत सुंदर लुक आएगा और इनकी लेंथ भी पूरी बच गई है और इनका haircut भी बहुत अच्छा हो गया है। और फ्रंट से जब इस तरीके से करेंगे तो आपको फेदर और लेयर वाला लुक मिलेगा। ये देखिए कितना प्यारा सा लुक आ रहा है और लेंथ इनकी पूरी की पूरी बची हुई है। आप ये देखिए इजी है ना ये haircut, तो बिगनर्स के लिए तो बहुत ही आसान है। और आपको मेरी टेक्निक अच्छे लगते हैं, मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएगा। और इनके लेयर्स चेक करिएगा कहाँ से कहाँ तक है, तो आपका क्लाइंट भी चाहता है कि लेंथ बची रहे और हेयर बहुत अच्छे, haircut बहुत अच्छा हो जाए, तो इस तरीके से कर सकते हो। ये देखिए पोनी में भी लुक अच्छा लगता है, फ्रंट में भी आपने देखा फेदर कितने अच्छा, फेदर वाला लुक कितना अच्छा था। और ये वी शेप जैसा आता है प्रॉपर, जब आप इसे बटरफ्लाई लुक में करते हैं तो और भी अच्छा लुक आता है। आपको मेरा ये haircut अच्छा लगा, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। वीडियो को ढेर सारे शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूंगी ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।